Hello, good evening, good evening to everyone. जल्दी से सभी लोग क्लास को शेयर कर देंगे, फिर अपना आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। आज की जो क्लास है अपनी MP CHO, ESIC, CRPF और NORCET के लिए रहने वाली है और बिहार स्टाफ नर्स के लिए भी, और जो भी CHO exam होगी उन सभी के लिए रहेगी ये क्लास आज की। और जो अपन गेस पेपर जो आपको सोल्व करवाने जा रहे हैं, जैसे कि पिछली क्लास के अंदर अपन ने 640 तक क्वेश्चन सोल्व कर लिए थे, आगे के जो क्वेश्चन है 641 से आज की इस वीडियो के अंदर अपन सोल्व करेंगे। तो जल्दी से सभी लोग क्लास को शेयर कर देंगे, फिर अपना आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। और बताना चाहूँगा कि जिन स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है वो वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर देंगे, और जिन्होंने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो वो नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन है, अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन यानी घंटी के निशान को ऑल पर प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी कल की क्लास स्टार्ट होगी इसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो जल्दी से क्लास को शेयर कर दें आप लोग, फिर अपन स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। एक बार सभी लोग कमेंट करके बता देंगे मेरी आवाज़ सभी को क्लियर आ रही है। एक बार सभी लोग कमेंट करके बता देंगे मेरी आवाज़ सभी को क्लियर आ रही है या नहीं। Good evening Deepak Shakya, good evening Anjali. जी हाँ, आवाज़ आ रही है सभी को? ठीक है, तो स्टार्ट करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैं आज आपको सीधा 641 क्वेश्चंस पे लेके चल रहा हूँ यहाँ पे। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 641 आपकी स्क्रीन पे है। क्वेश्चन 641 है आपका voiding during normal sleeping hours is termed as, यानी स्लीपिंग टाइम के अंदर जो वॉइडिंग करते हैं उसको क्या कहेंगे। क्वेश्चन एक बार भी फिर से पढ़ते हैं। Voiding during normal sleeping hours is termed as, यानी जो वॉइडिंग करते हैं अपन नॉर्मल स्लीपिंग आवर्स के टाइम में उसको क्या कहेंगे। ऑप्शन ए आपका डिसयूरिया, ऑप्शन बी है nocturia, option C anuria and option D oliguria. हाँ तो दोस्तों क्वेश्चन में क्या कहा गया, क्वेश्चन में कहा गया है कि वॉइडिंग करना कब, normal sleeping hours. Normal sleeping hours कब होता है, यानी जब आप रात में सोते हैं उस समय यदि वॉइडिंग करता है तो उसको क्या कहेंगे दोस्तों, तो उसको क्या कहेंगे, नॉक्चूरिया। यानी रात के अंदर, रात का अंदर मतलब आप जब नाइट में जब सोते हैं तो वो आपका क्या होगा, नॉर्मल स्लीपिंग आवर्स हो गए। उस स्लीपिंग आवर्स के दौरान यदि वॉइडिंग होती है तो उसको अपन क्या कहेंगे दोस्तों, नॉक्चूरिया। क्या कहेंगे, नॉक्चूरिया कहेंगे। ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 642 आपकी स्क्रीन पे है।
Blood concentration of calcium is regulated by, जो ब्लड कंसंट्रेशन है कैल्शियम की किसके द्वारा रेगुलेट होती है? ऑप्शन ए आपका थायरोक्सिन, ऑप्शन बी है पैराथायरमोन, ऑप्शन सी है प्रोलैक्टिन एंड ऑप्शन डी है ग्लूकोकॉर्टिकॉइड। सभी बच्चे कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर 642 का सही आंसर क्या होगा। बिल्कुल सभी लोग कमेंट करेंगे। और इसके साथ दोस्तों यदि मैं आपका नाम नहीं लूँ तो उसको आप लोग माइंड नहीं करें। आ, अपना जो मेन टारगेट है वो है ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सोल्व करना, तो आप लोग ज़्यादा क्वेश्चन पे फोकस करना है आपको, और किसी का नाम नहीं लूँ तो उस चीज़ को आपको माइंड नहीं करना, बस आपको आंसर पुटअप करना है और अपना एनालिसिस करते रहना है कि आपको जो क्वेश्चन सोल्व करवाए जा रहे हैं उसमें कितना आपको याद है, कितना आप उसके अंदर पारंगत है, वो आपको इसके अंदर आप जब आंसर देंगे तो आपको आइडिया लग जाएगा। जल्दी से सभी लोग कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर 642 का। क्वेश्चन नंबर 642 में क्या कहा गया दोस्तों, वापस से क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूँ मैं आपको। यानी blood concentration of calcium, calcium की जो ब्लड कंसंट्रेशन है कि कितना कैल्शियम रहेगा कितना नहीं रहेगा वो किसके द्वारा रेगुलेट होता है, वो आपको इसके अंदर सिंपल सा इसके अंदर बताना है। तो किसके द्वारा रेगुलेट होता है वो आपको बताना है। तो ऑप्शन आपको चार दिए गए, उनमें से सही आंसर क्या होगा सभी लोग कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर 642 का सही आंसर क्या होगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जाता है आपको घुमाने के लिए। तो सिंपल सा इसका आंसर क्या होगा दोस्तों, पैराथार्मोन, ये जिसको अपन क्या कहते हैं पैराथायरॉयड हार्मोन भी कहते हैं, जो कि आपकी पैराथायरॉयड ग्लैंड से सिक्रेट होता सिक्रेट होता है। इस हार्मोन का जो मेन काम होता है दोस्तों वो होता है कि आपका ब्लड के अंदर जो कैल्शियम लेवल है उसको ये इंक्रीज़ करने का काम करता है। ठीक है, जैसे नॉर्मली यदि ब्लड के अंदर कैल्शियम का लेवल कम हो गया है तो आपका जो पैराथार्मोन है वो क्या करेगा, ब्लड के कैल्शियम लेवल को वापस से मेंटेन करने की कोशिश करेगा, उसके लेवल को बढ़ाने की कोशिश करेगा। तो ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब, पैराथार्मोन या फिर पैराथायरॉयड हार्मोन, ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर। जिस जिस स्टूडेंट्स ने ऑप्शन बी चूज किया उसका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 643 आपकी स्क्रीन पे है। पुल्मोनरी इडिमा में भी कॉम्प्लिकेशन ऑफ, यानी जो पुल्मोनरी इडिमा देखने को मिलता है वो किसके कॉम्प्लिकेशन का वजह से देखने को मिलता है। ऑप्शन ए आपका हार्ट ब्लॉक, ऑप्शन बी है congestive heart disease, option C आपका coronary artery disease and option D आपका सीवीए। जल्दी से सभी लोग कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर 643 का सही आंसर क्या होगा। जल्दी से जल्दी से सभी लोग कमेंट करते हुए यहाँ पे बिल्कुल बिल्कुल सही सही बिल्कुल जल्दी से सभी लोग कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर 643 का सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन में क्या पूछा गया दोस्तों, जो पुल्मोनरी एडिमा है किसके कॉम्प्लिकेशन की वजह से देखने को मिलता है। तो आपको चार ऑप्शन दिए गए, उसमें से सही आंसर क्या होगा, option B congestive heart disease, यानी कंजेस्टिव हार्ट डिजीज़ के अंदर पुल्मोनरी इडिमा देखने को मिलता है। बिल्कुल जिन जिस स्टूडेंट्स ने ऑप्शन बी चूज किया उनका बिल्कुल सही आंसर है, और जिन्होंने सी या डी में से कुछ चूज किया है वो अपना आंसर सही कर लें। ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 644 आपकी स्क्रीन पे है। Primary effect of cold application, आपने पढ़ा होगा फंडामेंटल के अंदर या फिर फाउंडेशन के अंदर कि जो कोल्ड एप्लीकेशन है, आप सुना होगा कोल्ड एप्लीकेशन, हॉट एप्लीकेशन, उसमें जो कोल्ड एप्लीकेशन है उसका प्राइमरी इफेक्ट आपको बताना है। प्राइमरी इफेक्ट उसका क्या रहेगा। ऑप्शन है आपका वैसोडाइलेशन, ऑप्शन बी है वोलेशन, ऑप्शन सी है वेंटिलेशन एंड ऑप्शन डी है वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन। सिंपल सा क्वेश्चन है दोस्तों, बट इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस प्रकार का यदि क्वेश्चन आता है तो आप लोगों ने बहुत कम ध्यान देते हैं आप लोग इस, इस टाइप के क्वेश्चंस पे, इसीलिए मैंने ये आपके लिए क्वेश्चंस लिया है इसके अंदर। तो क्वेश्चन में पूछा गया आपका कोल्ड एप्लीकेशन के लिए प्राइमरी इफेक्ट क्या रहेगा। जल्दी से भी लोग कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर 644 का सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों सही आंसर क्या होगा इसका, वेसो कॉन्स्ट्रिक्शन। यानी जो कोल्ड एप्लीकेशन अपन करते हैं, कोल्ड एप्लीकेशन, उसका जो प्राइमरी इफेक्ट होता है वो क्या होता है आपका वेसो कॉन्स्ट्रिक्शन है। जो वेसल्स होती है उसको क्या करता है, ये कॉन्स्ट्रिक्ट कर देता है। ठीक है, primary effect of cold application. Next question की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 645 आपकी स्क्रीन पे है। पल्स प्रेशर इज, यानी जो पल्स प्रेशर है वो क्या होता है आपका दोस्तों। तो ऑप्शन है आपका difference between diastolic and systolic, option B है डायस्टोलिक प्रेशर, ऑप्शन सी आपका aortic pressure and option D है सिस्टोलिक प्रेशर। जल्दी से भी लोग कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर 645 का सही आंसर क्या होगा। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है बट आना जरूरी है। पल्स प्रेशर क्या होता है, यानी पल्स प्रेशर अपन कैसे निकालते हैं वो आपको सिंपल सा बताना है इसके अंदर। सभी लोग कमेंट करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 645 का सही आंसर क्या होगा दोस्तों। जल्दी से लोग कमेंट करना यहाँ पे। जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल सभी लोग यहाँ पे कमेंट करते हुए। जी हाँ, क्वेश्चन में क्या पूछा गया दोस्तों, पल्स प्रेशर। तो अपन जो सिंपल सा पल्स प्रेशर निकालते हैं, आपकी जो डायस्टोलिक और जो सिस्टोलिक बीपी है उनके बीच का जो डिफरेंस होता है उसको अपन क्या कहते हैं, पल्स प्रेशर। ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब। जैसा कि अपन नॉर्मल पढ़ते हैं कि आपकी जो सिस्टोलिक बीपी है वो कितनी होती है नॉर्मली 120 और डायस्टोलिक कितनी है दोस्तों 80। इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस होता है उसको अपन क्या कहते हैं, पल्स प्रेशर। अब डिफरेंस कैसे निकालेंगे अपन, सिस्टोलिक बीपी के अंदर से डायस्टोलिक जो बीपी है आपकी, सिस्टोलिक बीपी के अंदर से डायस्टोलिक बीपी को क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। यानी इसको माइनस करेंगे तो क्या आएगा आपका पल्स प्रेशर आ जाएगा। मान लीजिए कि नॉर्मल बीपी आपका 120/80 है, तो आप क्या करेंगे पल्स प्रेशर निकालने के लिए 120 यानी जो सिस्टोलिक बीपी है उसमें से डायस्टोलिक बीपी को माइनस कर देंगे, तो जो प्रेशर आएगा वो कितना आएगा दोस्तों, वो पल्स प्रेशर आएगा, वो कितना आएगा यहाँ पे 40। अब यदि इसका रेंज यदि चेंज होता है, मान लीजिए कि ये 110 है और यहाँ पे 80 है, तो इनके बीच का पल्स प्रेशर कितना हो जाएगा 50। तो इस प्रकार से आप पल्स प्रेशर निकाल सकते हैं, क्योंकि एग्जाम में कई बार जो क्वेश्चन है न्यूमेरिक टाइप का भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि किसी पेशेंट का सिस्टोलिक बीपी इतना है, डायस्टोलिक बीपी इतना है, तो उसका पल्स प्रेशर आप कैसे निकालेंगे। तो सिंपल सा फॉर्मूला, सिस्टोलिक बीपी में से डायस्टोलिक बीपी आपको क्या कर देना है, माइनस कर देना है, जो बचा हुआ रहेगा वो आपका क्या आ जाएगा, पल्स प्रेशर। मान लीजिए कि यहाँ अपन बात करते हैं सिस्टोलिक बीपी, मैंने क्या बताया आपको, सिस्टोलिक बीपी में से क्या माइनस करेंगे दोस्तों, डायस्टोलिक बीपी माइनस करेंगे। मान लीजिए किसी पेशेंट की बीपी 110 है और जो नीचे वाली है वो आपकी 74 है, ठीक है। तो अब इसका पल्स प्रेशर कितना होगा, तो मैंने क्या बताया, पल्स प्रेशर निकालने के लिए क्या करना होता है दोस्तों, पल्स प्रेशर निकालने के लिए एनपीपी निकालने के लिए आपको क्या करना होगा, सिस्टोलिक बीपी में से डायस्टोलिक बीपी माइनस करनी पड़ेगी। जब आपने माइनस किया तो कितना आ गया, आप माइनस करके देख सकते हैं, आपका कितना आ रहा है, देखिए दस में से चार गया तो छः बच गए, और यहाँ पे फिर दस हो गए तीन, थर्टी सिक्स हो गया। कितना हो गया दोस्तों, थर्टी सिक्स। ठीक है, ये चीज़ सभी को समझ में आ गई, एक बार सभी लोग कमेंट करके बता देंगे जो मैंने आपको भी अभी समझाया वो सभी को समझ में आ गया या नहीं। सभी लोग कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स फोर्टी फाइव आपको समझ में आया या नहीं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स फोर्टी सिक्स आपकी स्क्रीन पे है। Suitable position for lumbar puncture. Lumbar puncture के लिए सूटेबल पोजीशन कौन सी होती है? ऑप्शन ए आपका lateral position of spine, option B आपका knee flex position, option C आपका any desired position and option D आपका फुल फ्लेक्शन ऑफ स्पाइन। जल्दी से भी लोग कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स फोर्टी सिक्स का सही आंसर क्या होगा दोस्तों। क्वेश्चन में पूछा गया है जो लंबर पंक्चर अपन करते हैं उसके लिए सूटेबल पोजीशन कौन सी रहती है, कौन सी रहती है दोस्तों। चार ऑप्शन दिए गए, जल्दी से भी लोग कमेंट करेंगे, इसका आंसर सभी को आना चाहिए। तो सही आंसर क्या होगा दोस्तों, option D full flexion of spine. ठीक है, जैसे कि आपने देखा होगा कि जो फीटस होता है जिस समय डिलीवरी हो रही होती है तो उस समय जो इसका एटीट्यूड होता है फ्लेक्शन वाला, फुल फ्लेक्शन वाला, उस टाइप का अपन करते हैं। तो नॉर्मली अपन कैसे, जैसे पेशेंट हुआ आपका तो उसको बेड पे अपन लेटा देते हैं, उसका फुल फ्लेक्शन, ठीक है, ऐसे फुल फ्लेक्शन करके ये इस जगह पे लंबर पंक्चर एल फोर और एल फाइव के यहाँ पे आप क्या करते हैं, लंबर पंक्चर करते हैं एल पी। तो उसको कौन सी पोजीशन होती है दोस्तों, फुल फ्लेक्शन ऑफ स्पाइन, जो स्पाइन आपका उसका फुल फ्लेक्शन, ठीक है, जितना हो सकता है उतना flexion, full flexion of spine. Next question की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स फोर्टी सेवन आपकी स्क्रीन पे है। Which part of the nursing process include the statement of the client's actual और पोटेंशियल प्रॉब्लम। क्वेश्चन में क्या पूछा गया, नर्सिंग प्रोसेस का वो कौन सा नर्सिंग प्रोसेस का पार्ट है जिसके अंदर क्लाइंट्स की एक्चुअल और जो पोटेंशियल प्रॉब्लम है वो इंक्लूड होती है। ऑप्शन ए आपका assessment, option B implementation, option C आपका नर्सिंग डायग्नोसिस, ऑप्शन डी आपका प्लानिंग। तो दोस्तों आपने नर्सिंग प्रोसेस की स्टेप देखी होगी, पढ़ी होगी, nursing assessment, nursing diagnosis, implementation आपने पढ़ा होगा, इवेल्यूशन। तो ये नर्सिंग प्रोसेस की जो है स्टेप्स हैं और उसके अंदर आपको बताना है कि वो कौन, उसका नर्सिंग प्रोसेस का कौन सा पार्ट होता है जिसके अंदर जो क्लाइंट की एक्चुअल और पोटेंशियल प्रॉब्लम को इंक्लूड किया जाता है। तो दोस्तों उसको अपन क्या कहते हैं, नर्सिंग डायग्नोसिस। क्योंकि नर्सिंग डायग्नोसिस में अपन लिखते हैं कि ये प्रॉब्लम इस वजह से हो रही है, ठीक है। तो सही आंसर क्या होगा, नर्सिंग डायग्नोसिस। नर्सिंग डायग्नोसिस उस पेशेंट की क्या होती है, एक्चुअल और जो पोटेंशियल प्रॉब्लम इंक्लूड की जाती है। नर्सिंग प्रोसेस का कौन सा पार्ट हो गया दोस्तों, नर्सिंग डायग्नोसिस। ऑप्शन सी यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब, सभी लोग अपना आंसर सही कर लेंगे। Option C is the correct answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 648 आपकी स्क्रीन पे है। The best method of sterilising gloves, यानी जो अपन ग्लव्स यूज़ करते हैं उसको स्टरलाइज करने का बेस्ट मेथड कौन सा होता है। ऑप्शन ए है आपका बॉइलिंग, ऑप्शन बी है आपका drying, option B C sorry option C आपका सोकिंग एंड ऑप्शन डी है आपका स्टीम अंडर प्रेशर। जल्दी से सभी लोग कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर 648 का सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन में क्या पूछा गया दोस्तों, बेस्ट मेथड पूछा गया है किसके लिए, ग्लव्स को स्टरलाइज करने के लिए। तो आपको चार ऑप्शन दिए गए, जल्दी से सभी लोग कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर 648 का सही आंसर क्या होगा दोस्तों। तो सही आंसर क्या होगा, option D steam under pressure. जो आप ऑटोक्लेव से सुनते हैं, ऑटोक्लेव, ऑटोक्लेव आपका स्टीम अंडर प्रेशर के लिए होता है, ठीक है, steam under pressure, option D यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब। बेस्ट मेथड क्या रहेगा ग्लव्स को स्टरलाइज करने के लिए, स्टीम अंडर प्रेशर या फिर ऑटोक्लेव। जिन्होंने भी ऑप्शन डी चूज किया उनका सभी का बिल्कुल सही जवाब है, और जिन्होंने कोई दूसरा ऑप्शन चूज किया है वो अपना आंसर सही कर लेंगे, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 649 आपकी स्क्रीन पे है। The most important observation for a burns victim after 48 hours of fluid therapy, यानी फ्लूइड थेरेपी जो अपन जो फ्लूइड थेरेपी देते हैं बर्न वाले पेशेंट के अंदर, तो फ्लूइड थेरेपी देने के 48 आवर्स के बाद में मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका ऑब्जर्वेशन क्या रहेगा। ऑप्शन ए आपका पेरिफेरल परफ्यूजन, ऑप्शन बी है आपका वेट, ऑप्शन सी है urinary output and option D है आपका डिहाइड्रेशन। जल्दी से सभी लोग कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर 649 का सही आंसर क्या होगा। जल्दी से सभी लोग कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर 649 का सही आंसर क्या होगा दोस्तों। तो सभी लोग कमेंट करते हुए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 649 आपकी स्क्रीन पे है, जल्दी से सभी लोग कमेंट करेंगे। हालांकि ये क्वेश्चन पहले भी मैंने आपको सॉल्व करवाया, लेकिन वापस से इसलिए लिया है आपके लिए ताकि एक्चुअल में आपको एक क्वेश्चन याद भी है या नहीं है। जल्दी से सभी लोग कमेंट करेंगे। फ्लूइड थेरेपी के 48 आवर्स के बाद में बर्न पेशेंट के अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन क्या रहेगा, जल्दी से सभी लोग कमेंट करेंगे। तो सही आंसर क्या होगा दोस्तों, यूरिन आउटपुट। आपको यूरिन आउटपुट चेक करना है, बिल्कुल मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन रहेगा आपका यूरिन, यूरिन आउटपुट। जो अपन यूरिन आउटपुट चेक करते हैं वो आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन इसके अंदर रहेगा बर्न वाले पेशेंट के अंदर। इनटेक आउटपुट आपको मेंटेन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 650 आपकी स्क्रीन पे है। World health day is celebrated on, यानी जो वर्ल्ड हेल्थ डे है वो कब मनाया जाता है। ऑप्शन ए आपका 7 अप्रैल, ऑप्शन बी 12 मई, ऑप्शन सी आपका 15 नवंबर एंड ऑप्शन डी है आपका जनवरी 30 यानी 30 जनवरी। जल्दी से सभी लोग कमेंट करेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर सभी को आना चाहिए, क्योंकि दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, जैसे आप लोग एग्ज़ाम देने जाते हैं, एग्ज़ाम देने के बाद में आप सभी लोग जो है 100 क्वेश्चन अटेंड करते हैं। उस 100 क्वेश्चंस में मोस्ट इम्पोर्टेंट बात ये रहती है दोस्तों, यदि उन 100 क्वेश्चंस में आप नॉर्मली मान के चले तो 50 से 60 क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो सब स्टूडेंट्स को आते हैं, ठीक है। 60 से 80 क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो कुछ एक स्टूडेंट्स को आते हैं, और आपके 80 से 100 तक ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं तो ज़्यादातर को वो थोड़े थोड़े लगता है कि आता भी है, कुछ को आता है, कुछ को नहीं आता है। तो आपको मैं बताना चाहूँगा दोस्तों, नॉर्मली अपन बात करें तो जो 50 से 60 क्वेश्चन होते हैं, जो सिंपल क्वेश्चन होते हैं आपके, उनमें से एक भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होना चाहिए। यदि आपको वास्तव में सिलेक्शन चाहिए तो आपका जो सिंपल जो क्वेश्चन है वो एक भी गलत नहीं होना चाहिए। यदि आपका एक सिंपल क्वेश्चन गलत हो गया, यदि आपका एक सिंपल क्वेश्चन गलत हो गया तो आप हज़ारों स्टूडेंट्स के पीछे हो जाते हैं, और वो एक सिंपल क्वेश्चन का गलत हो जाना आपको आपके सिलेक्शन में रुकावट पैदा कर सकता है। तो आपको ध्यान रखना है कि सिंपल क्वेश्चन कभी गलत नहीं होना चाहिए। हार्ड क्वेश्चन भले ही आपको आए कि नहीं आए, लेकिन सिंपल क्वेश्चन कभी भी क्या नहीं होना चाहिए, गलत नहीं होना चाहिए। और श्योर सिलेक्शन के लिए क्या करना होता है दोस्तों, आपको आप जो क्वेश्चन सोल्व करते हैं तो 50 से 60 क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो सिंपल होते हैं, जो आप सब लोग कर लेते हैं। तो 60 से 80 क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आपको उसमें से ये डाउट होता है कि चार ऑप्शन जो होते हैं, चार ऑप्शन में से दो ऑप्शन आपको लगते हैं कि उसमें से या तो ये होगा या फिर ये होगा। तो उन क्वेश्चंस को आपको यदि वास्तव में ऐसा कोई क्वेश्चन आपको दिख रहा है तो उन क्वेश्चंस को अटैम्प्ट करने की आप ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें। और जो 80 से 100 के जो क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, उनमें से लास्ट के जो 20 क्वेश्चंस होते हैं उनको आप थोड़ा सा ध्यान से रखिएगा। जो क्वेश्चंस आपको लगे कि रियल में ये सही होगा, यदि नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो आपको सौ, पूरे 100 क्वेश्चन अटेंड करने होते हैं। यदि नेगेटिव मार्किंग है तो फिर आपको उसको थोड़ा सा कर देना है। तो 80 से 100 क्वेश्चन जो होते हैं आपके, यानी जो 20 क्वेश्चन होते हैं, उन 20 क्वेश्चन को बड़े ही ध्यान से करना होता है दोस्तों। तो उन क्वेश्चन को आप थोड़ा सा अपना दिमाग लगा के करना है होता है उसको। और ये ध्यान रखना है कि यदि आपको चारों ऑप्शन ही ऐसे लग रहे हैं कि आपको कुछ भी नहीं आ रहा है तो फिर वहाँ पे उस क्वेश्चन को छेड़ना नहीं चाहिए, ठीक है। ये आपकी सफलता की कुंजी है जो मैंने आपको यहाँ पे बताई। तो चलिए अपन बात कर रहे थे क्वेश्चन नंबर सिक्स सिक्स फिफ्टी की, वर्ल्ड हेल्थ डे कब मनाया जाता है? तो सही आंसर क्या होगा दोस्तों, ऑप्शन ए 7 अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number six fifty one, the best method of sterilising gloves. ये वापस से क्वेश्चन रिपीट हुआ है और मैंने अभी आपको क्या बताया दोस्तों, स्टीम अंडर प्रेशर। क्या बताया था, स्टीम अंडर प्रेशर ग्लव्स को स्टरलाइज करने के लिए। Next question, question number six fifty two आपकी स्क्रीन पे है। Which of the following bed is very useful to prevent bed sore. ये वेरी है, ठीक है, ये स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है यहाँ पे, और ये विच भी आपका W H I C H, ठीक है, स्पेलिंग मिस्टेक है यहाँ पे, रुकिए इस करेक्ट कर देते हैं इसको।
जी हाँ, सही हो गया ये, ये भी एक थोड़ा सा मिस्टेक है इसमें, फ्रैक्चर बेड, ठीक, अब सही हो गया है। तो यहाँ क्वेश्चन नंबर 652 आपका था, which of the following bed is very useful to prevent bed sore, and bed sore को प्रिवेंट करने के लिए जो इन जो ऑप्शन दिए गए उसमें से सबसे ज़्यादा यूजफुल कौन सा बेड रहेगा। तो ऑप्शन है आपका fracture bed, option B blanket bed, option C आपका occupied bed and option D है वाटर बेड। जल्दी सभी लोग कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर 652 क्वेश्चन में क्या पूछा गया दोस्तों, बेड सोर को प्रिवेंट करने के लिए कौन सा बेड यूजफुल रहेगा। तो सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी वाटर बेड। कौन सा बेड दोस्तों, वाटर बेड जो है यूजफुल रहेगा यहाँ पे, ऑप्शन डी यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब, ठीक है। और यदि वाटर बेड ऑप्शन में नहीं हो और यदि एयर बेड ऑप्शन में हो तो वहाँ पे एयर बेड भी आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 653 आपकी स्क्रीन पे है, tapping an area to elicit sound is term as, यानी आप किसी एरिया को, किसी बॉडी पार्ट के किसी एरिया को आप टेपिंग करते हैं, ठीक है। टेपिंग करने का मतलब आप समझते होंगे, टेपिंग जो करते हैं अपन, उसके द्वारा जो साउंड प्रोड्यूस होती है उसको क्या कहेंगे, ठीक है। यानी साउंड को प्रोड्यूस करने के लिए जो किसी एरिया को आप टेप करते हैं उसको किस टर्म से जाना जाता है। यानी अपन जो फिजिकल एग्जामिनेशन करते हैं जैसे कि इंस्पेक्शन, परकशन, ऑस्कल्टेशन, तो उसमें से कौन सा रहेगा जिसके अंदर अपन क्या करते हैं दोस्तों, टेपिंग करते हैं और जो जिससे क्या होता है साउंड प्रोड्यूस होती है, तो फिर अपन क्या करते हैं उसको सुनते हैं। तो यहाँ पे जो है दोस्तों ऑप्शन है आपका परकशन, ऑप्शन बी है पाल्पेशन, ऑप्शन सी आपका ऑब्जर्वेशन एंड ऑप्शन डी है ऑस्कल्टेशन। तो सही आंसर क्या होगा दोस्तों, जल्दी से भी लोग कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर 653 का सही आंसर क्या होगा, क्या होगा सही आंसर, जल्दी से भी लोग कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर 653 आपकी स्क्रीन पे है। तो आप किसी एरिया को यदि टेप कर रहे हैं साउंड को एलिसिट करने के लिए, तो उस जो टर्म यूज की जाती है उसको क्या कहते हैं, परकशन। परकशन जब अपन करते हैं, आपने सुना होगा, जब परकशन करते हैं तो अपन क्या करते हैं, आ, एक अपना हाथ रखते हैं उस पर टेप करते हैं, वहाँ पे एक साउंड प्रोड्यूस होती है, ठीक है। तो साउंड के अलग अलग टाइप्स होते हैं, जैसे कि डल साउंड, वो अलग अलग टाइप्स के हैं। जब साउंड्स की टाइप्स के बारे में बताएंगे तब आपको और डिटेल से बताएंगे। तो यहाँ पर आपको सिंपल सा ध्यान रखना है कि परकशन के अंदर आप क्या करते हैं, टेपिंग करते हैं किसी भी एरिया को जिसके अंदर आपको साउंड को एलिसिट यानी प्रोड्यूस करना होता है या फिर एलिसिट करने के लिए, तो जो टर्म यूज की जाती है उसको अपन क्या कहते हैं, परकशन कहते हैं। पाल्पेशन के अंदर आपको पता ही है, पाल्पेट करके देखते हैं। और ऑस्कल्टेशन के अंदर आप क्या करते हैं, जो आपका स्टेथोस्कोप है उसकी सहायता से आप ऑस्कल्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो गया, ऑप्शन ए परकशन कहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 654 आपकी स्क्रीन पे है, the x-ray visualisation of trachea bronchial tree after introducing contrast medium is.
यानी जो एक्सरे विजुअलाइजेशन किया जाता है ट्रेकिया का, ब्रोंकियल ट्री का, कॉन्ट्रास्ट मीडियम इंट्रोड्यूस करने के बाद, उसको क्या कहेंगे? ऑप्शन ए आपका ब्रोंकोस्कोपी, ऑप्शन बी है फ्लोरोस्कोपी, ऑप्शन सी आपका टोमोग्राफी एंड ऑप्शन डी है ब्रोंकोग्राफी। हालांकि ये क्वेश्चन मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ दोस्तों, लेकिन आज एक बार फिर से मैंने इस क्वेश्चन को इंक्लूड किया है ताकि मैं ये जानना चाह रहा था कि वास्तव में आपको पिछले वाली क्लासेस के जो क्वेश्चन अपने सोल्व करवाए थे रियल में आपको याद भी है या फिर आप लोग भूल गए हैं। जल्दी से भी लोग कमेंट करेंगे question number sixty four six fifty four का सही आंसर क्या होगा। X-ray visualisation of trachea bronchial tree after introducing contrast medium. And contrast medium को इंट्रोड्यूस करने के बाद में जो ट्रेकिया और जो ब्रोंकियल ट्री है उसका जो एक्सरे लिया जाता है, एक्सरे के द्वारा विजुअलाइजेशन किया जाता है, उसके लिए कौन सी टर्म यूज की जाती है? Option A bronchoscopy, option B fluoroscopy, option C tomography and option D आपका ब्रोंकोग्राफी। तो सही आंसर क्या होगा दोस्तों? Option D bronchography. अपना आंसर सही कर लें सभी बच्चे। ऑप्शन डी यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब दोस्तों। आप इस चीज़ में कंफ्यूज हो गए हैं कि ब्रोंकोस्कोपी क्या होती है, ब्रोंकोग्राफी क्या होती है, तो मैं आपको इसका भी कंफ्यूजन दूर कर देता हूँ दोस्तों। जो ब्रोंकोग्राफी होती है उसके अंदर क्या करते हैं, एक्सरे का विजुअलाइजेशन करते हैं और इसके अंदर जो कॉन्ट्रास्ट मीडियम को इंट्रोड्यूस करने के बाद में जो ट्रेकिया और जो ब्रोंकियल ट्री है उसका क्या किया जाता है दोस्तों, एक्सरे विजुअलाइजेशन किया जाता है। और जो आपका ब्रोंकोस्कोपी होती है उसके अंदर क्या होता है, एक ब्रोंकोस्कोप को आपका डाला जाता है और उसको वहाँ पे जो भी आपके लंग्स वगैरह है उसको विजुअलाइज किया जाता है, ब्रोंकाई है आपकी, उन सबको क्या किया जाता है, विजुअलाइज किया जाता है। किसके द्वारा, ब्रोंकोस्कोपी के द्वारा। और ब्रोंकोग्राफी के अंदर क्या हो रहा है दोस्तों, एक्सरे विजुअलाइजेशन किया जा रहा है ना। कॉन्ट्रास्ट मीडियम डालते हैं और जो ट्रैकिया और जो ब्रोंकियल ट्री है उसका एक्सरे विजुअलाइजेशन किया जाता है, उसको अपन क्या कहते हैं, ब्रोंकोग्राफी। तो ये सिंपल सा मीनिंग था जो मैंने आपको ब्रोंकोग्राफी और ब्रोंकोस्कोपी के बारे में बता दिया। यदि वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। अपने जो भी सीनियर है, जूनियर है, उनको सभी को शेयर भी कर देना है ताकि सभी को अपनी क्लास का बेनिफिट हो सके। और मैं चाहता हूँ कि अधिक से अधिक स्टूडेंट्स का जो सिलेक्शन है वो Expert Nursing Classes के माध्यम से हो। इसके लिए आपको वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना है ताकि सभी स्टूडेंट्स को क्लास का बेनिफिट मिल सके। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 655 आपकी स्क्रीन पे है। Normal level of serum bicarbonate कितना होता है दोस्तों? नॉर्मल सीरम बाइकार्बोनेट का लेवल कितना होता है? ऑप्शन ए आपका 15 मिलीइक्विवेलेंट प्रति लीटर, ऑप्शन बी है 27 मिलीइक्विवेलेंट प्रति लीटर, ऑप्शन सी 40 मिलीइक्विवेलेंट प्रति लीटर एंड ऑप्शन डी आपका 20 मिलीइक्विवेलेंट प्रति लीटर। तो आपको यहाँ पे बताना है कि normal level of serum bicarbonate का नॉर्मल लेवल कितना होता है। जल्दी से सभी लोग कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर 655 का सही आंसर क्या होगा दोस्तों? आपने एबीजी पढ़ी होगी, उस एबीजी के अंदर नॉर्मल सीरम लेवल और बाइकार्बोनेट कितना होता है, जल्दी से भी लोग बताएंगे। तो दोस्तों मैं आपको क्या बता रहा था कि जब आपने एबीजी पढ़ी होगी जिसके अंदर आपने देखा होगा नॉर्मल पीएच लेवल कितना होता है, नॉर्मल बाइकार्बोनेट लेवल कितना होता है, जो आपका नॉर्मल PCO2 level कितना होता है वो सब आपने पढ़ा होगा। तो उसके अंदर आपको, हालांकि हमने भी आपको एबीजी की क्लासें ली थी, तो सिंपल सी बात है, आपको ध्यान रखना है कि नॉर्मल पीएच तो आपको सबको पता ही है, seven point three five to seven point four five normal pH आपकी होती है, ठीक है। नॉर्मल बाइकार्बोनेट लेवल की अपन बात करें तो 22 से लेकर के 28 मिली इक्विवेलेंट प्रति लीटर तक मानते हैं। कुछ बुक्स जो है 22 से 26 तक भी मानती है। इस रेंज के अंदर जो बीच रेंज में हो वो आपको आंसर करना है, ठीक है। और नॉर्मल जो PCO2 level आपका कितना होता है, 35 से 45, ठीक है, कितना होता है, 35 से 45 आपका नॉर्मल PCO2 level हो गया। नॉर्मल बाइकार्बोनेट लेवल कितना हो गया आपका, 22 से 28 मिली इक्विवेलेंट प्रति लीटर। कुछ बुक क्या कहेगी, 22 से 26 भी बता सकती है। तो आपको ध्यान रखना है कि इसके बीच में जो रेंज वाला जो ऑप्शन होगा वो आपको चूज करना है। तो 22 से 28 के बीच की जो रेंज है वो आपकी ऑप्शन बी 27 मिली इक्विवेलेंट प्रति लीटर, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 656 आपकी स्क्रीन पे है। An abnormal curvature of the spine where the spine is found twisted. यानी क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि जो एबनॉर्मल कर्वेचर है स्पाइन का, जिसके अंदर जो स्पाइन है वो क्या हो जाती है, ट्विस्टेड पाई जाती है, ठीक है, ट्विस्टेड। तो नॉर्मली मैं आपको बता दूं क्वेश्चन का क्या मतलब है। आपकी जो स्पाइन है ये नॉर्मल स्पाइन होती है स्ट्रेट के अंदर, ठीक है। अब ये स्पाइन यदि या तो इसकी इस टाइप से बेंडिंग हो जाए या फिर इधर बेंडिंग हो जाए, ठीक है, यानी क्या हो गया यहाँ पे एबनॉर्मल कर्वेचर, इसका जो कर्वेचर है वो क्या हो जाए, या तो इधर हो जाए या फिर इधर हो जाए, ठीक है। उस कंडीशन को क्या कहेंगे। ऑप्शन ए है आपका काइफोसिस, ऑप्शन बी है आपका आईवीडीपी, ऑप्शन सी आपका लोडोसिस एंड ऑप्शन डी है आपका स्कोलियोसिस। तो सही आंसर क्या होगा दोस्तों, जब भी आपकी जो स्पाइन है उसके अंदर एबनॉर्मल कर्वेचर देखने को मिलेगा, स्पेशली अपन बात करें स्पाइन फाउंड ट्विस्टेड, तो उसका सही आंसर क्या होगा, स्कोलियोसिस, ठीक है, स्कोलियोसिस। यानी आपने एक्सरे जब आप देखेंगे तो आपका ये लंग्स हैं, ठीक है, ये नॉर्मली आपके लंग्स हुए, तो यहाँ पे जो आप स्पाइन देखते हैं बीच के अंदर, ये जो स्पाइन होती है या तो इसकी इधर बेंडिंग हो रही होती है या फिर इधर बेंडिंग होती है, उस कंडीशन को अपन क्या कहते हैं, स्कोलियोसिस कहते हैं, ठीक है। ये आपका लंग्स हो गया, यहाँ पे थोरेसिक वर्टिब्रा हो गई, यहाँ पे नीचे लंबर वर्टिब्रा, यहाँ सर्वाइकल वर्टिब्रा। तो अपन जो ये जो आपकी जो स्पाइन होती है उस स्पाइन का या तो इधर लेटरल बेंडिंग हो जाती है ना इसकी, इसके अंदर स्कोलियोसिस के अंदर, ठीक है। और लोडोसिस के अंदर जो प्रेगनेंसी वाली जो कंडीशन होती है वो कंडीशन लोडोसिस के अंदर आती है, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं कि प्रेगनेंसी लोडोसिस के अंदर आएगी, मतलब जैसे प्रेगनेंसी के अंदर कैसे आगे आपका जो लंबर कर्वेचर इंक्रीज हो जाता है, ठीक है, आगे की तरफ, ठीक है, उसको उस कंडीशन को अपन क्या कहते हैं, लोडोसिस। और काइफोसिस के अंदर क्या होता है दोस्तों, कुब्बड़, आपने देखा होगा कि जो पेशेंट्स होता है आपका इस प्रकार से झुक के चलता है, देखो इस प्रकार से पेशेंट चलता है, आप देखा होगा बिल्कुल झुक के चलता होगा। बूढ़े जो आदमी होते हैं नॉर्मली आपने देखा होगा बिल्कुल झुक के चलते हैं, उस कंडीशन को अपन क्या कहते हैं, काइफोसिस कहते हैं। लोडोसिस के अंदर देख लीजिए, मैं आपको बता ही चुका हूँ कि आपका जो लंबर कर्वेचर है वो क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। नॉर्मल जो लोडोसिस के अंदर क्या होता है, जैसे कि ये पेशेंट हुआ तो इसका जो लंबर वाला पोर्शन है वो आपको इस प्रकार से आगे की तरफ, ठीक है, इस प्रकार से लंबर कर्वेचर कैसा हो जाएगा, ऐसे, और उसके अंदर उसका कर्वेचर है वो और इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है।
ये चीज़ समझ में आ गई सभी को। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और जिसको नहीं समझ में आई एक बार गूगल पे जाके सबको सर्च कर लेगा तो उसको और अच्छे से समझ में आ जाएगा, नहीं तो अपने बुक्स के अंदर भी आप लोग पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 657 आपकी स्क्रीन पे, increase pulse pulsation in the lateral vernix sorry lateral vaginal fornix, यानी जो लेटरल जो वेजाइनल फोर्निक्स है उसके अंदर पल्सेशन का इंक्रीज होना, increase pulsation in the lateral vaginal fornix is called, उसको क्या कहेंगे दोस्तों? तो ऑप्शन ए आपका हेगार साइन, ऑप्शन बी है आपका जैकमिर साइन, ऑप्शन सी आपका ओसाइंडर साइन एंड ऑप्शन डी है चैडविक साइन। जल्दी से भी लोग कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर 657 का सही आंसर क्या होगा। जो दोस्तों लेटरल वेजाइनल फोर्निक्स के यहाँ पे आपको जो पल्सेशन फील होते हैं उसको कौन सा साइन कहते हैं? ओसाइंडर साइन कहते हैं। कौन सा साइन कहते हैं? ओसाइंडर साइन कहते हैं। ऑप्शन सी यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब, ओसाइंडर साइन। और बाकी साइन सब आप जानते हैं, चैडविक साइन आप जानते हैं, बुलिश डिस्क्रिप्शन, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 658 आपकी स्क्रीन पे है। The amount of amniotic fluid at term, यानी एट टर्म पे जो एमनियोटिक फ्लूइड का जो अमाउंट है वो कितना होता है? ऑप्शन ए आपका 500 ml, ऑप्शन बी है आपका 800 ml, ऑप्शन सी आपका 1000 ml एंड ऑप्शन डी आपका 700 ml। तो सही आंसर क्या होगा दोस्तों? यहाँ पे पूछा गया है कि एट टर्म एंड टर्म पे समय, टर्म कब कहते हैं दोस्तों? 37 वीक से ज़्यादा जो वीक की जो प्रेगनेंसी होती है उसको क्या कहेंगे? टर्म कहेंगे। तो 37 वीक से ज़्यादा या फिर हम कहेंगे टर्म प्रेगनेंसी के अंदर जो एमनियोटिक फ्लूइड की जो मात्रा होती है नॉर्मल कितनी होती है? तो सही आंसर क्या है दोस्तों? ऑप्शन बी 800 ml। कितना होता है? 800 ml। ये रेंज के अंदर वेरी कर सकता है आपका, आपका 800 से 1000 के बीच में वेरी कर सकता है, लेकिन आप नॉर्मल कितना मानते हैं? 800 ml मानते हैं। ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 659 आपकी स्क्रीन पे है। The tendency of an organism to behave in the same way as it has behave before. Question में क्या पूछा गया दोस्तों? एक टेंडेंसी है ऑर्गेनिज्म की behave in the same way, यानी से, उस सेम वे के अंदर बिहेव करना, इट हैज़ बिहेव बिफोर, यानी जो पहले बिहेव करता था उसी बिहेव के अंदर सेम बिहेव कर रहा है, उस टेंडेंसी को क्या कहेंगे? ऑप्शन ए आपका motive, option B drive, option B है बिहेवियर एंड ऑप्शन डी है हैबिट। जल्दी से सभी लोग कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर 659 का सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 659 में सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें सिंपल सा आपसे पूछा गया है, टेंडेंसी पूछी गई है किसी भी ऑर्गेनिज्म की, ठीक है, किसी भी ऑर्गेनिज्म हम मान सकते हैं, इंसान हो सकता है, कोई भी हो सकता है, तो उस ऑर्गेनिज्म की जो टेंडेंसी होती है बिहेव करने की same in the way of it has behaviour, यानी जैसे अपन देखते हैं नॉर्मली अपन सुबह जल्दी उठते हैं, मान लीजिए अपन एक बार अपन छः बजे उठे, ठीक है, सुबह मॉर्निंग में छः बजे उठे, फिर दूसरे दिन भी अपन छः बजे उठे, फिर कंटिन्यू ऐसे हुई, एक बार आपको आदत लग गई कि भाई अपन रोज़ ये क्या उठ रहे हैं, सुबह छः ही बजे उठ रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया, आपका जो बिहेव था, आपका जो आ, उसी चीज़ को आपने दोहराया, मतलब उसको सेम एज, जैसे आप सुबह छः बजे उठ रहे हैं तो सेम ही आप छः बजे उठ रहे हैं। जैसे मान लीजिए किसी को चाय पीने की आदत है, ठीक है, तो आप सुबह भाई मान लीजिए किसी को उठते ही चाय पीता है, ठीक है, आप मान लीजिए कि आपने सुबह उठते ही आपको चाय का गिलास चाहिए, आप डेली वही एक्टिविटी कर रहे हैं, ठीक है, आपको सुबह चाहिए चाहिए, तो वो क्या हो गई आपकी हैबिट हो गई, क्या होगी आदत। Option D habit is the correct answer. क्या है, tendency of organism to behave in the same way and it has behave before. जैसे आप पहले बिहेव करते थे सेम उसी वे के अंदर बिहेव करने को क्या कहेंगे दोस्तों, उसकी टेंडेंसी जो होती है उसको अपन क्या कहते हैं, हैबिट कहते हैं, आदत। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स सिक्सटी आपकी स्क्रीन पे है, positive sign of pregnancy. Pregnancy का पॉजिटिव साइन क्या होता है? ऑप्शन ए आपका हेगार साइन, ऑप्शन बी आपका ओसाइंडर साइन एंड ऑप्शन सी आपका fetal heart sound and option D morning sickness. जल्दी से भी लोग कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स सिक्सटी का सही आंसर क्या होगा। क्या होगा दोस्तों सही आंसर? पॉजिटिव साइन पूछा गया आपका प्रेगनेंसी का, तो आपने सारे साइन पढ़े होंगे, तो पॉजिटिव साइन किसको कहते हैं, जिससे कि किसको अपन कह सकते हैं कन्फर्मेटरी साइन भी कह सकते हैं। तो सही आंसर क्या होगा, option C fetal heart sound. जो फीटल हार्ट साउंड फील होती है, आप जो सुनते हैं फीटल हार्ट साउंड, वो क्या है, प्रेगनेंसी का पॉजिटिव साइन है। ऑप्शन सी यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब, ठीक है। और आपका जो फीटल हार्ट साउंड है वो भी यहाँ पे बिल्कुल सही हो सवाल जवाब हो जाएगा। और नॉर्मल फीटल हार्ट जो रेट होती है कितनी होती है दोस्तों, 120 to 160 beat per minute normal fetal heart rate होती है, ठीक है, 120 से 160 बीट पर मिनट। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर इतना ही, बाकी की क्लास अपन कल करेंगे। जब भी करेंगे हम आपको इसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए आपको क्या करना होगा, नीचे जो रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन है उसको अभी सब्सक्राइब कर लेना है और घंटी के निशान को ऑल पर प्रेस कर लेना है, ताकि जब भी कल की क्लास स्टार्ट होगी तो इसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना है, अपने जो भी जूनियर है सीनियर सभी को अच्छे से शेयर करना है, ताकि सभी को आ, क्लास का बेनिफिट हो सके और सभी स्टूडेंट्स को यहाँ पे जो भी आपको बताया जा रहा है कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा, हर रोज़ कुछ ना कुछ आपको एक्स्ट्रा मिलता है, तो उन चीज़ों का बेनिफिट हो सके और जिससे कि आपका सिलेक्शन में ज़्यादा देर आपको मदद मिल सके और आपका सिलेक्शन कंफर्म हो सके। इसलिए आपको क्या करना है दोस्तों, अधिक से अधिक क्लास को शेयर कर देना है और अपनी क्लास में कंटिन्यूटी बनाए रखना है, साथ में आपको बुक्स भी पढ़ते रहना है। चलिए दोस्तों आज के इस क्लास के यहीं पे एंड करें। सभी को एक बार सभी लोग मुझे कमेंट करके बता देंगे आज की क्लास आप सभी को कैसी लगी। जल्दी से एक बार सभी लोग कमेंट कर देंगे आज की क्लास कैसी थी। जी हाँ, तो चलिए दोस्तों आज की क्लास को अपन यहीं पे एंड करें। सभी को bye bye, tata, good night. और ज़्यादा जाते एक ही बात कहूँगा दोस्तों, जिन्होंने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन यानी घंटी के निशान को ऑल पर ज़रूर प्रेस कर लेना, ताकि कल की क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलिए दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।